Hello everyone welcome back to another video I hope सब कुछ बढ़िया चल रहा हो आप सबकी ज़िंदगी में। एंड आज आपके सामने खड़ी है XUV700 but अब ना मैं पीछे जाता हूँ, आप बताना भाई ये कौन सा वेरिएंट है। पीछे ना भाई कुछ लिखा ही नहीं है। जैसे आपको पता है ए एक्स जो वेरिएंट होते हैं, इधर बैजिंग वगैरह होती है ना A X three A X five A X seven A X seven luxury but इधर कुछ नहीं लिखा है। ये है base model X U V seven hundred का, जो कि है MX वेरिएंट ये ना आपको बहुत कम देखने को मिलता है यूट्यूब पे भी रियल लाइफ में भी। मतलब कि भाई महिंद्रा ना इसकी जो प्रोडक्शन है बहुत ही कम करती है। एंड मैं भी ना आज पहली बार इसे देख रहा हूँ कि भाई MX सीरीज़ बस शुरू शुरू में जब XUV700 आई थी ना, बोलने को थी कि भाई MX सीरीज़ भी है ए एक्स सीरीज़ भी है। बट आज मैं फ़र्स्ट टाइम फाइनली देख रहा हूँ भाई M X series X U V seven hundred की। जो मेजर डिफरेंस है ना M X series and A X series में वो है भाई इंजन स्पेसिफिकेशंस का डीजल इंजन में। डीजल इंजन में ना आपको मिल जाती है 153 bhp with 360 Nm of torque but जो अच्छी बात है MX सीरीज़ का जो पेट्रोल इंजन है ना, वो बिल्कुल सेम मिलेगा आपको ए एक्स सीरीज़ की तरह ही मतलब कि वही 197 bhp आपको मिल जाती है। बट यस डीजल इंजन में ना इन्होंने डी ट्यूनिंग कर रखी है, जो इनका एम हॉक इंजन है एम स्टेलियन आपको बिल्कुल ही सेम मिल जाता है। अब बात करते हैं भाई कॉस्मेटिक चेंजेस की, कि भाई कार में क्या क्या चेंजेस हैं क्या क्या नहीं। सबसे पहले फ्रंट से स्टार्ट करें ना न्यू इसमें आपको महिंद्रा का लोगो मिल जाता है। बट ग्रिल में ना आपको ये ऐसा ना क्रोम ट्रीटमेंट नहीं है ये। जैसे सिल्वर कलर की कार है ना, ये ना आपको वही वाला ट्रीटमेंट लगेगा मतलब कि ना आपको इसमें सिल्वर ट्रीटमेंट मिल जाएगा। But yes piano black finish की ग्रिल मिल जाती है। ऐसा ना कुछ मेजर डिफरेंस ना आपको दूर से तो लगेगा ही नहीं कि भाई ये बिल्कुल ही Base Model है MX वेरिएंट है। हेडलाइट यूनिट की बात करें, ये आपको ना डीआरएल्स वगैरह कुछ नहीं मिलता है इसमें, बस ये शो के लिए है। बिल्कुल ही हेलोजन सेटअप मिल जाता है। फोग लाइट्स भी इसमें आपको नहीं मिलती हैं। एंड नीचे की साइड स्किड प्लेट की बात करें, बिल्कुल ही बेसिक है ये। एंड ग्राउंड क्लियरेंस की बात करें XUV700 में ना आपको 200 mm का ना ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाता है। उसके अलावा तो ना साइड में चलते हैं, ऐसे कुछ ना इसमें आपको टायर्स मिल जाते हैं। जो ए एक्स थ्री है ना, उसमें आपको व्हील कैप मिल जाती है। ए एक्स फाइव में ना आपको अलॉय व्हील्स मिल जाते हैं। एंड उससे ऊपर ना A X seven and A X seven luxury में भी ना आपको अलॉय व्हील्स मिल जाते हैं। बट इसमें आपको भाई कोई व्हील कैप वगैरह नहीं मिलती है, रिम व्हील्स मिलते हैं। एंड टायर साइज़ की बात करें ना two thirty five R seventeen tyre size मिल जाता है। ये मुझे बहुत अच्छी चीज़ लगी कि सतारह इंची टायर तो ये दे रहे हैं, ऐसा नहीं है कि MX सीरीज़ है तो बिल्कुल ही सोलह इंची टायर दे देते हैं। एंड यस उससे पहले ना मैं ना आपको एक्स शोरूम प्राइस बता देता हूँ इस कार का, जिससे आप सुन के हैरान हो जाएँगे। थर्टीन लैख एट्टीन थाउज़ेंड भाई पेट्रोल का है एक्स शोरूम एंड डीजल का आपको अराउंड पड़ जाता है thirteen lakh sixty five thousand. On road price तो ना देखो स्टेट टू स्टेट वेरी करेंगे बट वही बात है पंद्रह सोलह लाख में आपको इतनी ह्यूज सी कार मिल जाती है भाई, तो क्या ही कहने हैं। और जो इसमें एडवांटेजेस है ना, मतलब कि ये ना मुझे एज सच ना महिंद्रा का ना most value for money product लगता है। मैं अब आपको बताऊँगा ऐसा क्यों। जैसे मैंने आपको एक चीज़ तो बताई थी, सेवनटीन इंचेस टायर मिल रहे हैं, उसके अलावा ओ आर वी एम्स पे ना आपको इंडिकेटर मिल रहे हैं, इधर आपको इंडिकेटर फेंडर पे नहीं मिल रहे हैं, कितनी अच्छी बात है। अभी इन्होंने स्कॉर्पियो क्लासिक लॉन्च करी है, एस इलेवन खड़ा है, इसमें देखना फेंडर पे इंडिकेटर है। इसके तो चलो बाद में बात करेंगे भाई इसमें क्या बुरा हाल करे एस इलेवन को, इन्होंने एस इलेवन से एस फाइव बना दिया ऐसा लगता है। बट वापस आ जाते हैं हम XUV700 पे। MX वेरिएंट में भी ना आपको डोर हैंडल्स देख लो, रेंज रोवर वाले ही मिलते हैं, इतने ज़्यादा बढ़िया। मतलब कि ना बाहर आप अलॉय व्हील डलवा लो, आपको लगेगा ही नहीं कि भाई ये Base Model है। और एक्स शोरूम ये आपको thirteen lakh eighteen thousand rupees की पड़ रही है कार। उसके अलावा मैं पीछे आता हूँ ना, पीछे आपको डिट्टो ही भाई वही वाली टेल लाइट्स मिल जाती हैं। But yes AX7 luxury में जैसे सिक्वेंशियल इंडिकेटर वगैरह आते हैं ना, वैसे वैसे भाई कॉस्मेटिक चीज़ें इसमें आपको नहीं मिलेंगी। रिवर्स कैमरा इसमें आपको नहीं मिलेगा। दो पार्किंग सेंसर इसमें आपको मिल जाते हैं। कॉस्ट कटिंग भाई पार्किंग सेंसर में तो करी है महिंद्रा ने, वो हर वेरिएंट में ही करी है। उसके अलावा भाई इसमें ना आपको डिफोगर नहीं मिलेगा, रियर वाइपर नहीं मिलेगा, एंड ऊपर ना शार्क फिन एंटीना भी नहीं मिलेगा, यही वाला चोंच वाला ही एंटीना मिल जाता है। एंड ना ही कोई सनरूफ मिलेगी। बट यस रूफ रेल ना इसमें आपको मिल जाती है, जो कि अगेन बढ़िया चीज है। जो ये वाला वेरिएंट है ना, एक तरह से ना most value for money car में बोलूँगा, most value for money car है महिंद्रा की। नीचे की साइड आपको रिफ्लेक्टर्स मिल जाते हैं। फिलहाल तो ना मैं आपको बूट खोल के दिखाता हूँ भाई, इतनी ह्यूज इसकी बूट है, क्योंकि MX वेरिएंट है ये, बस 5 सीटर में आता है, 7 सीटर में आता नहीं है। बट यार देख लो पीछे अगर आपको सामान रखना हो, छोटा बच्चा तो भाई इधर लेट के चल जे, गद्दा सा लगा लो अपना इस साइज का, आराम से बैठ के कंफर्टेबल होके आराम से निकल जाओ। मतलब कि मुझे तो ना सीरियसली भाई ये कार बहुत ही बढ़िया लगी है। अभी तो मैं इसके अंदर जाऊंगा ना, जब आपको एक चीज़ दिखाऊंगा आप कहोगे हैं भाई स्कॉर्पियो एन तो मतलब एक साल पहले ही लॉन्च हो गई थी, ऐसा सिस्टम है भाई MX सीरीज में। इधर से आप भाई फ्यूल भर सकते हो, 60 लीटर्स का इसमें आपको टैंक मिल जाता है। एंड एक बार आप लुक देख लो, एंड ना इमेजिन करो 17 इंच में ही इसमें ही मतलब कि अलॉय हम डलवा लें, क्या ही लुक आएगी भाई कार की। कार नो डाउट भाई बहुत ही अमेजिंग लगती है। एंड कार की अब की की बात करें ना, की में भी ना इसमें कोई डिसअपॉइंटमेंट आपको नहीं लगेगी, क्योंकि वही है टॉप मॉडल में भी आपको ऐसी ही की मिलती है, Base Model में भी आपको ऐसी ही की मिलती है, फ्लिप की इसमें आपको मिल जाती है। न्यू महिंद्रा का इसमें आपको इधर लोगो मिल जाएगा। So yes without wasting any time car के ना हम अंदर चलते हैं। एंड उससे पहले ना एक और चीज आप नोट करो, ओ आर वी एम जैसे ब्लैक कलर के हैं, लुक ना इनहेंस ही कर रहे हैं भाई सिल्वर कलर में। चलो यार अब तो फिलहाल हम कार के अंदर चलते हैं। ऐसा है भाई कार का डोर ट्रिम, इधर आपको कोई सॉफ्ट टच वगैरह नहीं मिलेगा जैसे टॉप मॉडल में मिलता है। बट यस जो ये हैंडल है ना सिल्वर कलर का, ये बहुत ही ज़्यादा प्रीमियम लग रहा है। इधर आपको पावर विंडो के कंट्रोल मिल जाते हैं, ओ आर वी एम इधर से आप एडजस्ट कर सकते हैं, बट फोल्ड वगैरह भाई नहीं कर सकते हैं। एंड अब सीट एडजस्टमेंट की बात करें ना, इसमें आपको ना हाइट एडजस्टमेंट भी मिल जाती है, जो कि ना अमेजिंग चीज़ है। नहीं तो आपको पता है बेस वेरिएंट्स में ना ज़्यादातर कंपनीज ना हाइट एडजस्टमेंट वाला ना ये फीचर हटा ही देती हैं, बट महिंद्रा ने भाई ऐसा नहीं करा है। फिलहाल तो यार डोर बंद करते हैं। एंड एक चीज़ मैं आपको बता देता हूँ भाई, जैसे मैंने डोर बंद करा, जो इसका डोर है बहुत ही ज़्यादा हैवी है, तभी इसको ना एनकैप द्वारा ना 5 स्टार्स मिले हैं। एंड फिलहाल तो ना यार मैं एक बार कार को ना स्टार्ट करता हूँ।
भाई साहब नो डाउट भाई इंजन तो इतना रिफाइंड है ना इसका, क्या ही कहने भाई इंजन के। विंडोज़ वगैरह मैं बंद कर देता हूँ बट एक चीज़ है भाई one touch up one touch down का ना फीचर इसमें आपको नहीं मिलेगा। एक भी विंडो में नहीं मिलता है चारों में तो आप भूल जाओ। सीट वगैरह थोड़ी सी एडजस्ट कर लें एंड ब्लोअर थोड़ा सा हम कम कर लें। जो सबसे मेजर डिफरेंस आपको लगेगा ना भाई ए एक्स सीरीज से ना वो बड़ा सा पैनल स्टार्ट हो जाता है ए एक्स थ्री से ही ए एक्स सेवन लग्जरी तक वही वाला पैनल होता है, इधर से स्टार्ट हो गए इधर तक। वो बहुत ही ज़्यादा प्रीमियम लगता है नो डाउट भाई, उसके तो क्या ही कहने बट ठीक है, अब जो इस प्राइस रेंज में आपको मिल रहा है ना, अब आप वो देखोगे ना, आप वो हैरान हो जाओगे भाई। जो इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है ना, ये भाई स्कॉर्पियो एन वाला है डिटो और जो इसकी Infotainment Screen है, आठ इंच की इसमें आपको Infotainment Screen मिलती है, ये भी डिटो स्कॉर्पियो एन वाली है। मतलब क्या ही कहने यार महिंद्रा के जो इन्होंने गेम खेली है ना, मैं तो आज ही वाला वेरिएंट देख रहा हूँ, आज मुझे रियलाइज हुआ कि यार ये तो पूरा ही स्कॉर्पियो एन में चेपा है महिंद्रा ने। इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर ना ध्यान से देखो भाई, आप क्या हो गया यार, हाँ यार ये तो बिल्कुल ही स्कॉर्पियो एन वाला है। इधर से मैं अब ये कंट्रोल भी करता हूँ, देखो digital speed, vehicle info, settings, alert history, drive info, fuel info. बस स्कॉर्पियो एन में ना इधर नेविगेशन ऐड हो जाती है और एक वो ड्राइवर अटेंशन वाली चीज ऐड हो जाती है, मतलब दो तीन चीजें तो चलो ऐड कर रखी है। बट यार जो थीम है ना बिल्कुल ही सेम है, एनालॉग एंड बीच में आपको एमआईडी मिल जाती है। एंड जो Infotainment Screen है इसका यूआई तो ना आपको डिट्टो सेम ही दिखेगा भाई, मतलब इसमें आपको ऑब्वियस ही बात है एड्रेनॉक्स वाली टेक्नोलॉजी नहीं मिलती है, मतलब एलेक्सा का सपोर्ट वगैरह नहीं मिलता है जैसे स्कॉर्पियो एन में जेड एट लग्जरी में आपको मिल जाता है। एंड एप्पल कारप्ले तो भाई इनके किसी भी वेरिएंट में अभी आया ही नहीं है। बट अब ना स्टीयरिंग व्हील से स्टार्ट करते हैं। स्टीयरिंग व्हील ना आपको ए एक्स फाइव जैसा लगेगा, उसमें भी इधर खाली खाली लगता है ना, इसमें भी आपको इधर खाली खाली लगेगा, कोई लेदर स्टीयरिंग रैप नहीं है। स्टीयरिंग एडजस्टमेंट की बात करें ना, टिल्ट इसमें भाई आपको स्टीयरिंग एडजस्टमेंट मिल जाती है, टेलीस्कोपिक स्टीयरिंग एडजस्टमेंट इसमें आपको नहीं मिलती है। इधर से आप एमआईडी कंट्रोल कर सकते हैं। जो मुझे लगता है ना महिंद्रा को जो है एमआईडी कंट्रोल करने वाले बटन है ना, ये इधर दे देने चाहिए थे, उससे ना भाई स्टीयरिंग व्हील इनका ना बहुत ही प्रीमियम लगता है। अब मान लो जो यूथ वगैरह जो स्नैप्स वगैरह पाते हैं हमारे जैसे, इधर देखो खाली खाली ना बड़ा ऑड सा लगेगा। एक चीज आप खुद सोचना, ये चीज अगर इधर आ जाती ना तो क्या ही कहने थे। इधर आपको ऑटो ऑन ऑफ का बटन मिल जाता है, बीम आप इधर से एडजस्ट कर सकते हैं। एसी वेंट्स की बात करें तो ओके ओके ना आपको एसी वेंट्स मिल जाते हैं, कोई क्रोम का ट्रीटमेंट आपको नहीं मिलता है। मैनुअल इसमें आपको एसी मिल जाता है, इकॉन का बटन इसमें भी आपको मिल जाता है, जो कि अगेन भाई अच्छी बात है। जो ये वाली यूनिट है ना, तो आपको बिल्कुल ही ए एक्स फाइव से शुरू हो जाती है ना, वैसी यूनिट आपको मिलेगी, मतलब कि मैनुअल मिल जाती है। ए एक्स सेवन और लग्जरी में तो आपको चलो ऑटोमेटिक एसी कंट्रोल मिल जाते हैं। एंड इधर आपको कुछ खाली स्पेस मिल जाती है, इधर भी कुछ खाली स्पेस मिल जाती है भाई फोन वगैरह रखने के लिए, यूएसबी पोर्ट मिल जाते हैं। सिक्स स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन इसमें आपको मिल जाती है, ऑटोमेटिक का इसमें आपको ऑप्शन नहीं मिलता है। इधर भी आपको कुछ स्पेस मिल जाती है, मैनुअल इसमें आपको हैंड ब्रेक मिलती है। एंड भाई बेस मॉडल में भी ना आपको आर्मरेस्ट मिल जाती है, मतलब क्या ही कहना है यार। और अच्छी खासी स्पेस है भाई आर्मरेस्ट में, ऐसी बात नहीं है कि स्पेस भी ना हो। इधर है भाई इसका ग्लव बॉक्स, इतना बड़ा इसमें आपको ग्लव बॉक्स मिल जाता है। इधर आपको ना कुछ स्पेस भी मिल जाती है भाई नोटबुक वगैरह रखने के लिए। एंड अब सीट कवर्स की बात करें ना ए एक्स फाइव में भी ना आपको यही वाले सीट कवर मिलेंगे। फैब्रिक सीट कवर इसमें आपको मिल जाते हैं। एंड इधर वाले पोर्शन से तो ना आपको बिल्कुल ही लगेगा कि भाई ये ए एक्स फाइव ही है। मतलब कि यार इधर भी अगर ए एक्स की तरह वही पैनल हो जाता ना तो कोई कह नहीं सकता था कि भाई ये MX वेरिएंट है। बट MX में जो मेजर डिफरेंस है ना वो यही है भाई, एड्रेनॉक्स नहीं है जो महिंद्रा ने अपनी टेक्नोलॉजी बना रखी है, एड्रेनॉक्स वही अलेक्सा वाली। और ये इंस्ट्रूमेंट पैनल इनका वही जो हंड्रेड परसेंट डिजिटल होता है ना वो नहीं है, एनालॉग इसमें आपको इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिल जाता है। ए एक्स सीरीज में आपको Infotainment Screen भाई दस इंच की मिलती है, इसमें आपको आठ इंच की मिलती है MX सीरीज में। बट जो बस एक चीज महिंद्रा इंप्रूव कर सकती थी ना भाई MX सीरीज में, वो ये था यार जो इसका ब्लैक ट्रीटमेंट है ना, पियानो फिनिश कर देते हैं ना, आई नो उसमें स्क्रैच वगैरह आते हैं बट थोड़ी सी ना प्रीमियम लगती। ये ना बहुत ज्यादा डल डल लग रहा है एंड विद टाइम मुझे ऐसा लग रहा है कि ये फेड ना हो जाए भाई, मतलब कि पानी वगैरह तो इसमें नहीं पड़ेगा, फेड होना तो नहीं चाहिए, बट स्टिल अभी से ही ना थोड़ा थोड़ा लग रहा है कि भाई फेडिश सा, मतलब कि कैमरे में तो आपको मुझे नहीं पता कैसा लग रहा है कैसा नहीं, बट अगर ये, ये पियानो ब्लैक में होता ना तो भाई क्या ही कहने थे, बहुत ही बढ़िया लगती। बट बात वही आ जाती है भाई, साढ़े तेरह लाख में अप्रोक्स आप क्या ही एक्सपेक्ट करोगे भाई, इतनी झोटा जैसी कार महिंद्रा दे रही है। एंड सिटिंग पोजीशनिंग की बात करें भाई, बोनेट का ना आपको बढ़िया सा व्यू आ जाता है, बहुत ही कमांडिंग पोजीशनिंग लगती है। एंड कंफर्टेबल तो भाई कार बहुत ही ज्यादा है, आपको पता ही है XUV700 का कंफर्ट लेवल तो नेक्स्ट लेवल है। बॉडी रोल इसमें भाई जीरो परसेंट है। उसके अलावा भाई I R V M आपको ए एक्स सेवन लग्जरी वाले ही मिलते हैं, मतलब कि मैनुअल I R V M मिलते हैं। कैबिन लाइट्स की बात करें, एलईडी कैबिन लाइट्स मिल जाती हैं, हेलोजन कैबिन लाइट्स भी नहीं मिल रही है भाई इसमें, देख लो भाई कितना ही प्यारा वेरिएंट है ये तो। एंड सनशेड की बात करें, मिरर आपको मिल जाता है, फिलहाल मैं बंद ही कर देता हूँ। इधर वाले सनशेड की बात करें, टिकट होल्डर आपको मिल जाता है, सनरूफ वगैरह इसमें आपको मिसिंग लगेगी। इधर भी ना आपको वही है एलईडी कैबिन लाइट्स मिल जाती हैं। एंड पीछे के स्पेस की तो भाई क्या ही कहने, अभी तो सीट्स वगैरह फोल्ड हो रखी हैं, बहुत ही अच्छा खासा ना पीछे आपको स्पेस मिल जाता है। अभी ना मैं काम करता हूँ, पीछे चलता हूँ, सीट वगैरह ना ऊपर उठा ही देता हूँ। बट यस भाई आगे से ना कुछ ऐसी है कार, कमेंट सेक्शन में ना जरूर बताना भाई ये वाला वेरिएंट आपको कैसा लगा कैसा नहीं। मैं तो अगेन यही बोलूंगा भाई most value for money variant ना मुझे तो भाई यही लगता है। और उसके अलावा अगर आपको थोड़े बहुत फीचर्स वगैरह चाहिए जैसे पैनारोमिक सनरूफ वगैरह, तो भाई आप ए एक्स फाइव पे चल जाओ, वो वाला वेरिएंट भी भाई बहुत ही बढ़िया लगता है। ऐसा कुछ है भाई रियर डोर का ट्रिम, पावर विंडो ऑप्शन आपको इधर मिल जाता है। पहले तो यार ये सीट वगैरह उठाए हैं भाई, बड़ी स्मूथली, <laughs> बहुत ही स्मूथली अप होगी भाई इसकी सीट्स। एंड अब चलते हैं भाई अंदर। सबसे बढ़िया चीज Base Model में आपको रियर एसी वेंट्स मिल जाते हैं, सी टाइप सॉकेट मिल जाता है, इधर आप फोन रख सकते हैं, बहुत ही क्यूट सा लग रहा है भाई ये फोन होल्डर सा। एंड बीच में हम्प की बात करें ना, हम्प भी भाई छोटा सा है, मतलब एक तरह से ना फ्लैट ही है, तो तीन बंदे तो ना आराम से बैठ सकते हैं। दो इसमें आपको एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिल जाते हैं, कोई सेंटर आर्मरेस्ट इसमें आपको नहीं मिलता है। एंड कंफर्ट की बात करें यार, कंफर्टेबल तो बहुत ही ज्यादा है कार। आप हेडरूम देख सकते हैं कितना ज्यादा है, लेग रूम देख सकते हैं कितना ज्यादा है, एंड थाई सपोर्ट भी भाई अच्छा खासा है। और तीन बंदे जैसे मैंने आपको बताया भाई खुले डुले आराम से बैठ सकते हैं। एंड पीछे से ना डैशबोर्ड का ना कुछ ऐसा लुक आ जाता है, नो डाउट इतना प्रीमियम आपको लगेगा नहीं डैशबोर्ड, बट भाई इस प्राइस रेंज में इतना सब कुछ मिल रहा है ना, तो बंदे ना इसमें तो एडजस्टमेंट कर ही लेंगे भाई। फिलहाल तो ना मैं कार के भाई बाहर चलता हूँ और आपको ना बताता हूँ, अभी ना दो हफ्ते पहले ना XUV700 में से ना बहुत सारे फीचर्स ना रिमूव भी करे गए हैं और ऐड तो एक दो ही करे गए हैं, वो भी ए एक्स सेवन लग्जरी में। जो इसका अडास है उसमें स्टार्ट स्टॉप कुछ ऐड करा था, बट जो ए एक्स सेवन है और जो नीचे वाले वेरिएंट्स में पहले सिक्वेंशियल इंडिकेटर्स आते थे ना वो रिमूव कर दिए। ऐसी ऐसी ना दो तीन फीचर्स और भी रिमूव करे थे। मतलब कि जो मैं आपको बताना चाह रहा हूँ ना, महिंद्रा एक तो देखो प्राइस इंक्रीज करता ही है अपनी कार्स के, चलो टोयोटा भी करता है, हर कार मैन्युफैक्चरर धीरे धीरे प्राइस इंक्रीज कर ही रहे भाई, इन्फ्लेशन हमारे देश में हो रही है उसको छोड़ते हैं। बट यार अगर आप प्राइस इंक्रीज कर रहे हो तो फीचर्स तो मत रिमूव करो, फीचर्स भी अच्छे खासे रिमूव कर देते हैं भाई, पता भी नहीं चलता ऐसे ऐसे फीचर्स रिमूव कर देते हैं। जैसे सिक्वेंशियल इंडिकेटर है ये रिमूव हो गया, ज़्यादातर पब्लिक को नहीं पता चलता भाई, बट ये कितने बढ़िया लगते हैं भाई सिक्वेंशियल इंडिकेटर जो ए एक्स सेवन लग्जरी में आ रहे हैं। एंड चाबी भी ना ये एक प्रोवाइड कर रहे हैं कहीं कहीं जगहों पे, तो कहीं कहीं जगहों पे शायद से दोनों भी प्रोवाइड कर रहे हो क्योंकि वो ये चिप शॉर्टेज का बहाना आ जाता है। बट मैं यही सोचता हूँ यार मारुति को क्यों नहीं होती चिप शॉर्टेज, ये कमेंट सेक्शन में आप बताना भाई। ब्रेजा ना धड़ाधड़ बुकिंग हो रही है और मिल भी रही है भाई, रोड्स पे ना ब्रेजा दिखने भी लग गई है। तो ये सब पता नहीं यार महिंद्रा का क्या ही सिस्टम है क्या नहीं। सो फिलहाल ना ये तो छोड़ते हैं, बट MX सीरीज की बात करें ना, इस कार की बात करें ना भाई, ये कार बहुत ही बढ़िया है। मैं तो डेफिनेटली आपको रिकमेंड करूंगा, अगर आपके उधर बुकिंग वगैरह हो रही है और आपका बजट है 15-16 लाख में, आपको प्रॉपर ही एसयूवी चाहिए कि भाई लोग इसे देखें, आप ये ले लो भाई। ऐसा Base Model ना हर कार मैन्युफैक्चरर्स को निकालना चाहिए, मैं तो यही कहूँगा। एंड फिलहाल तो ना इस वीडियो को मैं यहीं पे एंड करता हूँ। अगर आपको वीडियो पसंद आई है, वीडियो को लाइक ज़रूर करना, चैनल को SUBSCRIBE ज़रूर करना। मैं आप सबको मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care.